नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। No hard work only smart work episode two में हम आज आपको बताएंगे कि बच्चों का पढ़ाई में मन लगाने के क्या है सही तरीके, किस तरीके से आप अपने बच्चों को पढ़ाई में मन लगा सकते हैं। मैंने आपको पहले एपिसोड में बताया था कि अगर बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो उसके क्या कारण है, अगर बच्चों का पढ़ाई में मन लगता है तो उसके क्या फ़ायदे हैं, और अगर मन नहीं लगता है तो क्या उसके नुकसान होते हैं, मैंने आपको पहले एपिसोड में बता चुका हूँ। आज के एपिसोड में हम आज बात करेंगे कि बच्चों का पढ़ाई में मन कैसे लगाएं, किस तरीके से लगाएं, क्या आपको करना है। देखिए, पढ़ाई में मन लगाने की क्या टिप्स हैं, मैं आज आपको ये बताऊंगा। आपको कुछ टिप्स दूंगा जिससे आपको रोज़ फॉलो करना है, और इसी टिप्स को अगर आप अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपनाते हैं तो यकीन मानिए आपकी रुचि पढ़ाई की तरफ धीरे धीरे शत प्रतिशत बढ़ने लगेगा और आप परीक्षा में अच्छे अंक ला पाएंगे। तो हम सीधा चलते हैं टिप्स पर। जो टिप्स नंबर वन है, रात को पढ़ने की जगह सुबह जल्दी उठकर पढ़ने का अभ्यास करें। सुबह हमारा माइंड फ्रेश होता है, जिससे याद किया गया कोई भी टॉपिक जल्दी याद हो जाता है। टिप्स टू, टीवी, मोबाइल खेलने के लिए टाइम सेट कर लें और उसी टाइम पर खेलें और टीवी देखें। कभी भी पढ़ते समय मोबाइल को अपने पास ना रखें। टिप्स नंबर थ्री, अपना एक लक्ष्य बनाएं और उसे बार-बार दोहराते रहें। जैसे कि आपको ये सोचना है, इस साल मुझे 90% मार्क्स लाने हैं। अगर आप इसको एक लक्ष्य बना लेंगे तो इससे भी आपको पढ़ने में मन लगेगा। इसके साथ-साथ जो टिप्स नंबर फोर है, पेरेंट्स भी बच्चों की पढ़ाई के समय टीवी ना देखें, इससे बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लगता है। तो अगर पेरेंट्स या माता-पिता टीवी देखते हैं जिस समय उनके बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है। इसलिए आप ध्यान रखें कि आप भी टीवी उस समय ना देखें तो आपके लिए बेहतर होगा। जो टिप्स नंबर फाइव है, सेशन की शुरुआत से ही पढ़ाई शुरू कर दें, जिससे हर चैप्टर आराम से कवर हो जाएगा और एग्जामिनेशन के समय टेंशन नहीं होगी, जिससे आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो आप अपने बच्चों को जब भी स्कूल की शुरुआत होती है उसी समय से जो चैप्टर हैं, जो जिसकी पढ़ाई शुरू हो चुकी है आपके स्कूल में, उसकी तैयारी शुरू करवा दें, ताकि उनको लास्ट में एग्जाम एग्जामिनेशन के समय उनको कोई टेंशन ना हो और अच्छा परफॉर्म कर पाए। इसके साथ साथ जो टिप्स सिक्स है, पॉजिटिव एटीट्यूड। हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, हमेशा सोचते रहें। आप जैसा सोचते हैं वैसा हमारे ज़िंदगी में होने लगता है। तो हमेशा पॉजिटिव ही सोचें, जैसा आप सोचोगे वैसा होने लगेगा। आप ये सोचिए कि आपको परीक्षा में अच्छे अंक आने वाला है, आ रहा है, ऐसा अगर सोचेंगे तो ऐसा आपकी ज़िंदगी में होगा। इसके साथ साथ टिप्स नंबर सेवन, पढ़ाई करने के लिए सही जगह चुनें। Choose the appropriate place for studies. देखिए, आप कितना अच्छा ध्यान लगाकर पढ़ाई कर सकते हैं वह आपके परिवेश और वातावरण के ऊपर है। इसलिए अपने पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान बनाए रखने के लिए सही जगह का चुनाव बहुत आवश्यक है। अगर आपके घर में शोर शराबे होते रहते हैं तो उस बीच में आप पढ़ाई नहीं कर सकते हैं, तो कोशिश करें कि बच्चों का एक अलग स्टडी रूम है और उन्हीं में उनको पढ़ने के लिए दें, तो ये आपके लिए बेहतर होगा। जो टिप्स एट है, सभी ध्यान हटाने वाली चीज़ों को दूर कर दें बच्चों के पास से। Keep all distracting device away. जितने भी डिस्ट्रैक्टिंग डिवाइसेस हैं उसको बच्चों से अलग रखें। अगर आप कुछ भी ध्यान से लंबे समय तक बिना विचलित हुए पढ़ना चाहते हैं तो सबसे पहले सभी ध्यान हटाने वाली चीज़ों को दूर रख दें। ज़्यादातर ध्यान हटाने वाली चीज़ होती है mobile phone, social media, games, console और टेलीविज़न। तो इन चीज़ों को आप अपने बच्चों से दूर रखें तो ये आपके लिए बहुत बेहतर होगा। इसके साथ साथ अच्छी नींद का होना, अच्छी नींद सोएं, get enough and good sleep. आप जानते ही होंगे सोने के कई फायदे हैं। अच्छी नींद सोना पढ़ाई में मन लगने का एक बहुत ही बेहतर माध्यम है। जब कोई व्यक्ति अच्छे से सोता है तो उसके हार्मोन सही तरीके से रेगुलेट होता है, जो दिमाग को मजबूत बनाते हैं और शरीर को आराम भी देते हैं, जिससे पढ़ते समय चीज़ें याद करने में मदद मिलती है। थके हुए शरीर से कभी भी पढ़ाई पर ध्यान या फोकस करना बहुत मुश्किल होता है, ये आप समझ लीजिए। और कभी-कभी तो ये नामुमकिन भी है। इसलिए ज़रूरत के हिसाब से प्रतिदिन अपने बच्चों को सात से आठ घंटे तक सोने की सलाह ज़रूर दें। ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। इसके साथ-साथ जो महत्वपूर्ण बात है, जब अगर आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो शुरुआत के दौर में क्या करना है आपको कि कम समय के लिए पढ़ना है। आपको एक घंटे दो घंटे पढ़ना है, इसके बाद बीच में थोड़ा ब्रेक ले लें, उसके बाद फिर से पढ़ाई की शुरुआत करें। अगर आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता है और शुरुआत के दिनों में ही अगर आप ये गलती कर देते हैं कि ज़्यादातर लोग ये गलती कर देते हैं कि शुरू में ही चार पाँच घंटे पढ़ने लग जाते हैं, जबकि आपको इतने देर पढ़ने की आदत नहीं है, फिर भी आप पढ़ते हैं, तो ऐसे में आपको कुछ समझ में नहीं आएगा और आपने जो पढ़ा है वो भी आप भूल जाएंगे। तो ये गलती आप ना करें। जो बच्चे को पढ़ने में मन नहीं लगता है तो कोशिश करें कि उनको ज़्यादातर बैठने के लिए ना बोलें, उन्हें एक घंटे, आधे घंटे, मैक्सिमम दो घंटे तक बैठाएं, फिर उनको एक ब्रेक दें, उसके बाद फिर से उनको बोले पढ़ाई की शुरुआत करें।
तो अगर ये टिप्स अगर आप अपनी ज़िंदगी में फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से आपको पढ़ाई में मन लगने लगेगा। मैं आपको अगले एपिसोड में एपिसोड में बताऊंगा कि किस तरह से आप स्मार्टली अपने बच्चों को गाइडेंस दे सकते हैं, कैसे वो स्मार्टली पढ़ेंगे। देखिए, हमेशा हार्डवर्क काम का चीज़ नहीं होता है, आपको चीज़ों को स्मार्टली करना होता है। तो मैं आपको निश्चित रूप से नेक्स्ट एपिसोड में ये बताऊंगा कि किस तरह से आप स्मार्ट स्टडी कर सकते हैं ताकि कम समय पढ़ करके आप अच्छे अंक कैसे ला सकते हैं। इसी विषय पर हम आपको अगले एपिसोड में बताएंगे, तो देखना मत भूलिएगा नेक्स्ट एपिसोड। ये आपको वादा करना है मुझसे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों, सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, ताकि अगर उनके बच्चों को भी पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो इन तरीकों का इस्तेमाल करके वो अपने बच्चों को एक मार्गदर्शन दे सकते हैं, ताकि उनके बच्चे को भी पढ़ाई में मन लगने लगे और वो अच्छा कर सके। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए तो आप यूट्यूब पर लिख सकते हैं jeevan chakra nityam, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। आप वहां से सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर एक एपिसोड का नोटिफिकेशन मिल जाए इस पूरे वर्ल्ड में कहीं भी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।